हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन और sweet potato को मिलाकर एक बहुत ही टेस्टी सा Lollipop, chicken lollipop भी कह सकते हैं। मेरे पास स्टिक अवेलेबल नहीं था तो मैंने यूज़ नहीं किया, बस आपके पास हो तो आप स्टिक लगाइएगा तो ये हो जाएगा बिल्कुल वैसे ही। ये बहुत ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से जूसी बनी थी और बहुत टेस्टी थी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने ढाई सौ ग्राम sweet potato लिया है, मतलब शकरकंदी, ये ठंड के ही मौसम में मिलती है। और यहाँ पे लिया है चार लेग पीस। तो इसे सबसे पहले मैं बॉयल करने रखूँगी शकरकंदी को। और यहाँ पे लेग पीस के मैं वो हड्डी को अलग कर लूँगी और गोश्त को अलग कर लूँगी। अगर आपके पास वो बोनलेस मिल जाते हैं तो वो बहुत बेहतर होंगे, आपका काम आसान हो जाएगा। यहाँ पे मैंने देखिए सारे हड्डी से अलग कर लिया और इसे मिक्सी जार में डालकर ग्राइंड करेंगे। इसका वो फाइन पेस्ट बना लेंगे अच्छा सा। और यहाँ पे देखिए मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है और इसमें ही हम डाल देंगे चार से पाँच ब्रेड के स्लाइसेस। अगर आप मतलब मिक्सी थोड़ी बड़ी हो तो आप एक साथ भी चिकन और ब्रेड के स्लाइस को कर सकती हैं ग्राइंड, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। और इसमें यहाँ पे देखिए मेरा हो गया था ये शकरकंदी बॉयल। ये बहुत टाइम नहीं लगता, एक से दो सीटी आता है और बॉयल हो जाता है। तो इसे मैं हाथ से ही कर रही हूँ क्योंकि ठंड का मौसम है, इतना तो गर्म चलता ही है, गर्मी में बिल्कुल नहीं। वैसे आप जैसे कंफर्टेबल हो वैसे कीजिएगा। और यहाँ पे डाल देंगे हम एक से डेढ़ टी स्पून लहसुन और अदरक का पेस्ट। और यहाँ पे डालेंगे एक मुट्ठी धनिया की पत्ती बारीक कटी हुई, चार से पाँच हरी मिर्च कटा हुआ बारीक और एक मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने बारीक चॉप कर लिया है। यहाँ पे एक से दो टीस्पून डालेंगे हम बटर और यहाँ पे एक टीस्पून मैंने डाला है नमक, आप अपने स्वाद अनुसार रखिएगा। एक टीस्पून गरम मसाला और हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा कम हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर और यहाँ पे मैंने हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा चिली पाउडर रखा है। आप अपने मुताबिक रखिएगा ये दोनों चीज़, जितना आप तीखा खाती हो। और थोड़ा सा आधा नींबू निचोड़ लिया है, इसे हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स। तो मैं हाथ की मदद से इसलिए कर रही हूँ ताकि ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। और इसे मिक्स करने के बाद ये मैं इसमें थोड़े एक दो इंग्रेडिएंट्स और डालूँगी। तो ये आप बनाइएगा ज़रूर, ये बहुत टेस्टी बनती है और बहुत हेल्दी भी है। इसमें कोई वो वेस्ट वाला सामान नहीं डाला है, इसमें यूज़ किया है। यहाँ पे डाला है टू टीस्पून मैदा और एक अंडा। अब इसे भी हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। यहाँ पे आप चाहें तो ये चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। जब ऐसे इसके शेप दें तो इसके बीच में आप चाहें तो चीज़ के क्यूब्स डाल सकती हैं, वो बिल्कुल आपके ऊपर डिपेंड है, मैंने इसमें यूज़ नहीं किया है। तो यहाँ पे हल्का सा हाथ में लगा लेंगे ऑयल और इसे हम जैसा भी आप शेप देना चाहें दे लेंगे। यहाँ पे मैं राउंड ही रख रही हूँ। बस अगर आप स्टिक का इस्तेमाल करें तो इस मोमेंट पे आप स्टिक लगा लेंगी और बस हो गया। यहाँ पे देखिए एक अंडे को मैं फेंट लूँगी अच्छे से और यहाँ पे ब्रेड के स्लाइस को ऐसे ही मैंने ग्राइंड किया है और ब्रेड के क्रम्स बना लिए हैं। तो यहाँ पे करेंगे इनको डिप और डालेंगे ये क्रम्स में ब्रेड के। इसे अच्छे से इसकी कोटिंग कर लेंगे इसके साथ। तो बस ऐसे ही हम सारे को कर लेंगे। तो आप एक बार ज़रूर ये ट्राई कीजिएगा, ये बहुत टेस्टी बनती है और जल्दी भी बन जाती है। बस आपका जब मन चाहे ये बनाइए और खाइए। यहाँ पे देखिए मैंने तेल रखा था गर्म होने के लिए, ये अच्छे से गर्म हो चुका था। शुरू में आप रखेंगे लो फ्लेम और इसे सारे को डाल देंगे और लो फ्लेम पे ही थोड़ी देर के लिए पकने देंगे ताकि इसका अंदर तक चिकन और जो भी चीज़ मैंने यूज़ किया है वो अच्छे से पक जाए। ये देखिए बस इस स्टेज पे हम करेंगे गैस का फ्लेम मीडियम। यहाँ पे मीडियम फ्लेम करके हम थोड़ी देर पकाएंगे इसे क्रिस्पी होने तक। हाई फ्लेम बिल्कुल मत कीजिएगा, नहीं तो अंदर से फिर ये कच्चा रह जाएगा और फिर टेस्ट भी उतना बेहतर नहीं आएगा खाने में। तो बस देखिए यहाँ पे मैंने सारे को फ्राई कर लिया है। बस देखिए कितना प्यारा सा कलर आया है, ये बहुत टेस्टी बनती है। अंदर से एकदम जूसी होता है, ऊपर से इतना क्रिस्पी होता है कि मैं सिर्फ आपको बता सकती हूँ, खिला नहीं सकती हूँ। तो बस ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी, कहाँ से देख रहे हैं ये भी बताइएगा। पसंद आई हो तो कमेंट कीजिएगा, लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को। मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।